Bengal में चुनाव हो और तनाव ना हो।
Violent clashes erupted.
Protests taking place amid the Bengal recounting.
Cars set on fire, buses vandalized.
Stones were pelted.
हर ओर सियासी हिंसा।
14 lives were lost.
The BJP has hit out at the Chief Minister.
Bengal की सियासी हिंसा पर आज देश की सर्वोच्च अदालत ने ममता सरकार को फटकार लगाई।
Bengal में पंचायत इलेक्शंस के दौरान हिंसा के चलते कम से कम सत्रह लोगों की मौत हुई, सिर्फ इलेक्शन के दिन, उससे पहले और उसके बाद सो अलग। वोटिंग के दिन साउथ 24 परगनाज, नॉर्थ 24 परगनाज में तनाव का माहौल था। लोगों के घरों में घुस घुस के उनको धमकाया गया, पोलिंग बूथ तक पहुँचने के लिए रास्ते रोके गए और कुछ जगह तो विपक्ष के पोलिंग एजेंट्स को ही गायब कर लिया गया। दीदी ने बोला था खेला होबे, लेकिन ये तो सरासर फाउल चल रहा है फुटबॉल फील्ड पर। Bengal प्रदेश कांग्रेस प्रेसिडेंट अधीर रंजन चौधरी ने तो यह संगीन आरोप लगा दिया कि होम मिनिस्टर ने जानबूझकर सेंट्रल फोर्सेस को देर से भेजा Bengal में, जिससे TMC को फायदा पहुँचे, क्योंकि TMC और BJP की एक अंडरस्टैंडिंग है ऑपोजिशन फ्रंट को तोड़ने के लिए, और इसीलिए BJP TMC की एक्चुअली मदद कर रही है, mamata banerjee के साथ मिली हुई है।
काका छी छी
छी छी छी छी छी। प्रधानमंत्री को खरी कोटी सुनाकर इनसाइड डीलिंग चल रहा है दीदी का। उधर BJP वर्कर्स लेकिन नेशनल हाईवे 31 पर चक्का जाम करते हैं। BJP का यह कहना है कि TMC के वर्कर्स ने बूथ कैप्चरिंग किया, हिंसा भड़काई और लार्ज स्केल पर पोल रिगिंग किया। BJP के मुताबिक मदर ऑफ डेमोक्रेसी के सफेद दामन पर mamata banerjee ने एक काला सा दाग लगा दिया है। BJP और कांग्रेस के आरोप के घेराव में ममता दीदी की TMC ने बच बचाव करने की कोशिश की। TMC का कहना यह है कि Bengal को बदनाम किया जा रहा है पॉलिटिक्स के लिए। अरे साठ हजार पोलिंग बूथ में होगा साठ ऐसे जगह होंगे जहाँ हिंसा हुई, और सेंट्रल फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट जिसका TMC ने पहले विरोध किया था, अब TMC खुद पूछ रही है कि सेंसिटिव एरियाज में ये फोर्सेस, सेंट्रल फोर्सेस क्यों तैनात नहीं थी।
Mister Prime Minister, Mister Busy Prime Minister.
दीदी का तो बस चले तो Bengal में हिंसा के लिए मोदी जी को जिम्मेदार कर दे। TMC का उल्टा यह कहना है कि central forces including border security force ने बहुत जगहों पर वोटर्स को डराया, धमकाया, एक पार्टी विशेष को वोट डालने के लिए कहा। Bengal में ना रुकने वाले हिंसा की जिम्मेदारी TMC तो ना लेना चाहती है। उन्होंने तो यह कह दिया है कि इलेक्शन के दिन मारे गए लोगों में, माने सत्रह लोगों में ग्यारह तो TMC के लोग मारे गए, दो कांग्रेस और दो सीपीएम के मरे थे। और उनका यह कहना है कि भाई जिम्मेदारी तो BJP को उठानी चाहिए इस violence के लिए। कौन झूठ बोल रहा है, कौन सच और किसका सच सच है, Bengal के राजनीतिक घमासान में यह समझना थोड़ा मिशन इंपॉसिबल सा है। लेकिन Bengal देश में नंबर वन है पॉलिटिकल violence में, इस पर कोई डिबेट नहीं है। तो क्या mamata banerjee इस हिंसा की जिम्मेदार है, या Bengal में हिंसा की जो प्रथा चलती आई है उसे mamata banerjee ने बेखूब बरकरार रखा है अपने फायदे के लिए? क्या है इतना खास एक panchayat election में कि लोग एक दूसरे की जान ले रहे हैं, एक दूसरे के घर जला रहे हैं? क्या Bengal में एक बार फिर से कोई परिवर्तन की हवा चल रही है जिस वजह से mamata banerjee थोड़ी सी डरी हुई है? वही हवा जिसने 2011 में लेफ्ट फ्रंट की तीन दशकों वाली सरकार राज को उखाड़ फेंका था।
क्या वैसी एक हवा फिर से mamata banerjee को भी सरकार से बाहर निकाल सकती है? भूल मत जाइए, Bengal से 42 सांसद जाते हैं दिल्ली में, बहुत बड़ा आंकड़ा है। तो क्या इस हिंसा के पीछे सिर्फ पॉलिटिक्स है, आइडियोलॉजिकल रीजन है, कोई क्लास क्लैश है, या ये एक्चुअली एक हिंदू मुसलमान लड़ाई अब बन रही है? इस सवाल पर तो खैर न्यूज चैनल पर काफी बवाल ऑलरेडी मच चुका है। बहरहाल स्टेट इलेक्शन कमीशन को 700 बूथ्स पर फिर से रीपोलिंग करवाना पड़ा। Bengal के गवर्नर सीवी आनंदा मंडे को दिल्ली पहुँचे, होम मिनिस्टर अमित शाह से मिले, Bengal के बारे में पूरा का पूरा रिपोर्ट दिया। कुछ नेता टाइप लोग तो दबे सुरों में प्रेसिडेंट रूल की मांग भी कर रहे थे। क्या आने वाले महीनों में 2024 इलेक्शन से पहले Bengal में और खून खराबा अब होने वाला है? क्या mamata banerjee इसे रोक पाएगी या इसे बढ़ावा देगी? Bengal का हाल इतना बेहाल क्यों है? देश में सबसे ज्यादा पॉलिटिकल violence क्यों है? इस violence की हिस्ट्री क्या है, इसका प्रेजेंट क्या है और ये किस तरफ जा रही है, जानेंगे आज के डीप डाइव एपिसोड में। लेकिन उससे पहले आप भी अपना वोट डालो, नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करो।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Bengal में कितना पॉलिटिकल violence हो रहा है इसका एक्यूरेट आंकड़ा हमारे पास है नहीं, क्योंकि बहुत बार लोग एफआईआर लिखाने की जुर्रत तक नहीं करते हैं। बहुत बार जुर्रत करते हैं तो एफआईआर दर्ज नहीं होती है। भैया ऊपर से नीचे सिस्टम ऐसा बना हुआ है। बहुत बार एफआईआर अगर दर्ज हो भी गई तो एनसीआरबी यानी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो तक पहुँचती नहीं है। एनसीआरबी के डेटा कलेक्शन में अपने आप में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन एक रफ आइडिया मिल सकता है। एनसीआरबी एक रिकॉर्ड रखती है, murders due to political reasons, और इसमें Bengal अपने आप को टॉप पे पाती है, नंबर 1 पायदान पर। 20 मौतें प्रति साल तो आप एवरेज लगा लीजिए। एनसीआरबी का यह कहना है कि 2019 इलेक्शंस के बाद 50 और मौतें तो डेफिनेटली रिपोर्ट हुई हैं पोस्ट पोल violence में, और ज्यादातर ये साउथ Bengal में दर्ज हुई हैं। मैं ये मैं आपको बता दूँ कि ये बहुत सारे बहुत ही कंजर्वेटिव एस्टिमेट है, और प्रॉब्लम यह भी है कि बहुत बार personal, business, property fights political बन जाती हैं, या जब इलेक्शन होती है तो उसका वायलेंट रूप बाहर आता है। लेकिन पक्की बात तो यह है कि खून खराबा अभी Bengal में बढ़ रहा है, क्योंकि अब Bengal में BJP अपना वर्चस्व स्थापित करना चाहती है, TMC को उखाड़ना चाहती है, ठीक जैसे mamata banerjee ने लेफ्ट फ्रंट को उखाड़ा था 2011 में, ठीक जैसे लेफ्ट फ्रंट ने कांग्रेस सरकार को उखाड़ा था 1977 में। और बदलाव जैसे होता है Bengal में, इस हर बदलाव में खून की नदियाँ बहती हैं। और इसका मतलब है कि सिर्फ प्री और पोस्ट इलेक्शन violence नहीं, बल्कि violence आए दिन हमें दिखने को मिलेगा। इसमें स्टेट इंस्टीट्यूशंस भी शामिल होंगी। यह खेला होगा और बहुत ब्लडी खेला होगा। लेकिन ऐसा है क्यों? क्या यह पॉलिटिकल खून खराबा के बगैर भी कोई ट्रांजिशन ऑफ पावर हो सकता है Bengal में? क्यों mamata banerjee आग में घासलेट डाल रही हैं? आइए देखते हैं। आज के पंचायत पोल violence को समझने के लिए थोड़ा Bengal की हिस्ट्री को समझना पड़ेगा। नेहरू और औरंगजेब वाली हिस्ट्री नहीं, पर ब्रिटिश हिस्ट्री।
Bengal में पॉलिटिकल violence का इतिहास रहा है। सौ से ज्यादा साल पहले जब गोरों ने पार्टीशन ऑफ Bengal किया था तो इसका विरोध करने के लिए कई क्रांतिकारी संगठन बने थे Bengal में, जैसे अनुशीलन समिति और जुगांतर। इसके साथ साथ Bengal में एक वायलेंट कम्युनल कॉन्फ्रंटेशन की भी हिस्ट्री रही है, जैसा कि the great Calcutta killings of 1946, और इसी के साथ साथ इंडिपेंडेंस से पहले पेजेंट अपराइजिंग और इंडिपेंडेंस के बाद 1967 का the very famous infamous Naxalbari rebellion, जहां पूरे के पूरे स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन को ओवरटर्न करने की कोशिश हुई थी। फिर स्टेट ने पुलिस के थ्रू खूब बर्बरता भी बरसाई। तो जब आप Bengal सोचते हो तो रसगुल्ला, माछ, रविंद्र संगीत, दुर्गा पूजा के अलावा पॉलिटिकल violence और रेजिस्टेंस की भी एक हिस्ट्री है, उसे भी याद रखो। सिर्फ नेताजी सुभाष चंद्र बोस ही नहीं, कुछ तो बात होगी Bengal में कि ब्रिटिश के खिलाफ इतने रेवोल्यूशनरीज Bengal से आए थे। लेकिन वो टाइम अलग था जब देश के नाम पर क्रांतिकारी मरने के लिए तैयार थे। अगर आज के घटिया गंदे पॉलिटिक्स और खून खराबे की उत्पत्ति को अगर आपको समझना है तो आपको रिवाइंड करना पड़ेगा लेट 1960s, जब कांग्रेस के 20 साल के राज को सीपीएम चैलेंज करने लगा। सत्ता किसे पसंद नहीं है? लेफ्ट फ्रंट और कांग्रेस दोनों के वर्कर्स के बीच में झड़प होनी शुरू हो गई। धीमे धीमे ये आम सी बात हो गई, रोज ऐसे अखबार में खबरें छपने लगी। कभी लेफ्ट के गुंडों ने कांग्रेस के वर्कर्स की हत्या कर दी, कभी लेफ्ट लीडर्स जैसे हेमंत बासु की हत्या कर दी गई। तो ये पॉलिटिकल किलिंग्स जारी रही और यहीं से शुरू होता है गन कल्चर इन Bengal, एक दूसरे को मार डालने की प्रथा। 1970s में कांग्रेस और लेफ्ट के बीच में किस्सा कुर्सी का खींचातानी चलता रहा। कांग्रेस सत्ता में लेकिन किसी तरीके से वापस आती रही, मसल पावर के जोर पर, पुलिस की मदद से, रिगिंग ऑफ वोट से। 1977 तक कांग्रेस ने Bengal को अपनी मुट्ठी में रखा, विपक्ष को जेल में। लेकिन 1977 असेंबली इलेक्शंस में सीपीएम लेड लेफ्ट फ्रंट सत्ता में आई और फिर उसने कांग्रेस पर वही बर्बरता दिखाई, वही जुल्म ढाए जो कांग्रेस ने उसके ऊपर किया इतने साल। साथ ही साथ लेफ्ट फ्रंट सरकार ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला। वो एक रूरल रिफॉर्म लाती है, पंचायत्स को बढ़ावा देती है और उन्हें पावर और पैसा देती है। अब यह मत सोचिएगा गलती से भी कि लेफ्ट फ्रंट ने पावर अपने हाथ से लेकर गरीबों को, गांवों को, कस्बों को दे दिया। यह डेवोल्यूशन ऑफ पावर बोलने के लिए था। असली प्लान यह था कि ग्रास रूट्स पे, विलेज लेवल पर पावर को अपने पास रखे, पावर को कैप्चर करे। देखिए, इस समय आपको यह भी समझना पड़ेगा कि लेफ्ट जानती थी कि जो एलिट्स थे, जो अर्बन थे, जो जमींदार थे, वो कांग्रेस के साथ थे। इसीलिए लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन को भी इतना ज्यादा महत्व दिया गया बाय the left कि भैया ग्रास रूट अपने हाथ में हो। जब गांव के लेवल तक का आपका पॉलिटिकल कंट्रोल इतना तगड़ा होगा तब आप सालों तक राज करोगे, जैसा कि लेफ्ट फ्रंट ने किया। जब गांव का किसान और वहां का प्रधान आपका मोहताज होगा तो तीन दशकों तक आपको कोई हाथ तक नहीं लगा सकता है। आज पंचायत polls में इतना घमासान और इतना violence इसीलिए है क्योंकि Bengal में पॉलिटिकल पावर कैप्चर करने के लिए उसकी नींव पंचायत पर ही डलती है।
दूसरे जगहों के मुकाबले Bengal में पंचायत बहुत ज्यादा अहमियत रखता है, सिर्फ पॉलिटिक्स के लिए नहीं। लेफ्ट फ्रंट सरकार के अंडर पब्लिक गुड्स सर्विसेज की डिलीवरी पंचायत से होने लगी और इस सिस्टम को, पंचायत को और इस डिलीवरी मैकेनिज्म को पार्टी कंट्रोल करने लगी। जिस गांव में सीपीएम के सपोर्टर्स हैं, जिस गांव में सीपीएम का पंच है, वहां सरकारी स्कीम और मुनाफे चालू। जहां बगावत की बू आई, ऑपोजिशन का दबदबा बनने लगा, वहां सरकारी दुकानें ठप। पॉलिटिकल साइंटिस्ट पार्था सारथी banerjee ने सही नोट किया था, हमारे देश में पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल स्ट्रगल बहुत रूप में आते हैं। कहीं फैमिली पॉलिटिक्स होता है, कास्ट पॉलिटिक्स होता है, रिलीजन बेस्ड पॉलिटिक्स होता है, कहीं कहीं मार्केट ड्रिवन भी होता है, फ्री भी ड्रिवन होता है। लेकिन Bengal में पार्टी सब कुछ कंट्रोल करता था। स्कूल से लेकर कॉलेज तक, ट्रेडर्स एसोसिएशन से लेकर फुटबॉल क्लब तक, सब जगह पार्टी की अनुमति के बिना कुछ नहीं हो सकता था। पार्टी आपके जिंदगी का एक हिस्सा बन गया। इस पार्टी को पावरफुल रखने के लिए जो टूल इस्तेमाल किया गया, जो टूल किट इस्तेमाल किया, वो था violence और इंटिमिडेशन का। और Bengal में ये सालों से लोग देखते आए हैं, दशकों से, जिंदगी निकल गई देख रहे हैं, धमकाना लोगों को, मारना, घर जलाना, खून खराबा। और लेफ्ट फ्रंट में अजीब फकीरी था। जब कांग्रेस ऑपोजिशन एक का खात्मा हो गया, तब लेफ्ट पार्टीज एक दूसरे को फिर मार काटने लगे, CPI versus CPM versus RSP versus forward bloc. एक पुरानी कहावत है कि बच्चों के डायपर और अपने पॉलिटिकल लीडर्स को अक्सर बदला करो, नहीं तो बहुत गंदे हो जाते हैं, बांस मारते हैं और बीमारी भी फैला सकते हैं। Bengal के साथ भी वही हुआ। अब बंगाली लोग किताबें तो हर हफ्ते बदलते हैं, लेकिन Bengal में अपनी लीडरशिप ना चेंज कर पाए। लेफ्ट फ्रंट इलेक्शंस तो जीत लेती, लेकिन Bengal में बिजनेस और ब्रेन्स दोनों का पलायन होने लगा। सीपीएम बनी थी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी पर, लेकिन बन तो गई कैपिटलिस्ट, माने <laughs> अपना मुनाफा और अपनों का मुनाफा। वैसे लेफ्ट फ्रंट के पास विकास के नाम पर दिखाने के लिए तो कुछ खास था नहीं, लेकिन पुलिस का बहुत बढ़िया इस्तेमाल किया गया टुकड़े टुकड़े गैंग को काबू करने में। गांव देहात में पॉलिटिकल किलिंग तो छोड़ो, वो तो आम सी बात हो गई है। देखो लेफ्ट फ्रंट ने कोलकाता के बीच में क्या किया। यूथ कांग्रेस ने एक मार्च निकाली 1993 में, पुलिस ने एस्प्लेनेड में फायरिंग खोल दी, 13 लोग मारे गए। सीपीएम के एक वर्कर ने mamata banerjee के सिर पर शहर के सबसे बीच में, बिजी में, चौराहे पर इतनी बुरी तरीके से सिर पर वार किया कि mamata banerjee मरते मरते बची, कोमा में चली गई। आयरनी तो देखो, वही mamata banerjee जिसने इतना पॉलिटिकल violence देखा है, सहा है, आज खुद ही वही गलती दोहरा रही हैं। mamata banerjee का भी टाइम आया लेफ्ट फ्रंट से बदला लेने के लिए। जब पावर के नशे में धुत बुद्धदेव भट्टाचार्जी के लेफ्ट फ्रंट सरकार ने नंदीग्राम में जबरदस्ती लैंड एक्विजिशन करने की कोशिश की, तो पुलिस फायरिंग में और सीपीएम और भूमि उच्छेद प्रतिरोध कमेटी के बीच में जो क्लैशेस हुई, उसमें 50 से भी ज्यादा लोगों की मौतें हुई।
Bengal के किसान और कोलकाता में बैठा भद्रलोक बोला, बाबा अब नहीं और हो गया भाई, लेफ्ट तुम्हारा टाइम ओवर। mamata banerjee को मौका मिल गया, लैंड एक्विजिशन का मुद्दा उन्होंने उठाया और खूब वोट बटोरे। अपने ही नाकामी और अपने ही बोझ तले लेफ्ट फ्रंट सरकार तेजी से धंसने लगी एंड 2011 इलेक्शंस, असेंबली इलेक्शंस में दीदी ने खेला कर ही दिया, Bengal की सत्ता आ गई उनके हाथ में और लेफ्ट का स्टेट में हो गया सूर्यास्त। यह सब मैं आपको क्यों बता रहा हूं, यह फिक्शन नहीं है, यह रिसर्च फैक्ट्स है। प्रॉब्लम यह है कि हम आजकल व्हाट्सएप को ही रिसर्च मान लेते हैं। अगर आप थोड़ा रिसर्च पेपर पढ़ो, थोड़ी किताबें पढ़ो तो आपको समझ में आएगा कि Bengal में violence की हिस्ट्री क्या है। कभी अगर गलती से टाइम मिले तो अंबर कुमार घोष एंड निरंजन साहू का एक रिसर्च पेपर पढ़ लो, जिस रिसर्च पर हमने भी इस एपिसोड को आधार किया है। या फिर आप पार्थ सारथी banerjee का party power and political violence in West Bengal पढ़ लो। अच्छा चलो किताब नहीं पढ़ना चाहते हो, रिसर्च पेपर नहीं पढ़ना चाहते हो, शोएब दनियाल की what makes politics in West Bengal so violent, वो आर्टिकल ही पढ़ लो स्क्रॉल पर, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। चलो मान लिया, चलो मान लिया कि कांग्रेस ने अपने टाइम में, फिर लेफ्ट ने, माने ज्योति बासु, बुद्धदेव भट्टाचार्य ने अपने टाइम में violence का सहारा लिया एज अ पॉलिटिकल टूल, लेकिन mamata banerjee के पास मौका था इसको बदलने का। इनफैक्ट 2011 के इलेक्शन कैंपेन ने उन्होंने खुद बोला था कि ये पॉलिटिक्स ऑफ रेट्रीब्यूशन को वो अब नहीं आगे बढ़ाएँगी, बदले की भावना नहीं रखेंगी। कांग्रेस और लेफ्ट की इस घिनौने परंपरा का दी एंड होगा। लेकिन सत्ता हाथ में आते ही अच्छे अच्छों के जज्बात बदल जाते हैं। TMC के साथ भी ऐसा ही हुआ। 2011 असेंबली इलेक्शंस के सिर्फ सिर्फ 9 महीनों के अंदर अंदर खत्म होने के बाद 56 सीपीएम मेंबर्स को मार गिराया गया। अब तक 56। Bengal में लगता है कि भाई इलेक्शन आप जीतते ही नहीं हो, जब तक ना लाशें बिछें तब तक इलेक्शन जीतने का कोई मजा ही नहीं है। इस बार के panchayat election की तरह 2018 में भी panchayat election हुए TMC रूल के अंडर। तब कम से कम 10 लोग मारे गए इलेक्शन के दिन और साथ ही साथ वोटर फ्रॉड हुआ, बूथ कैप्चरिंग हुआ, बर्निंग ऑफ बैलेट पेपर्स हुआ। लेकिन सबसे अचंभे की बात जिसने नेशनल हेडलाइंस बनाया था उस समय, TMC 34% सीट्स panchayat election में जीती अनकंटेस्टेड। आप सोचिए, एक इलेक्शन में एक तिहाई सीट्स कोई पार्टी जीती है बिना कोई कॉन्टेस्ट के। अब यह मत सोचिएगा कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि TMC के प्रति लोगों का इतना प्यार उमड़ रहा था। यह इसलिए हुआ क्योंकि ऑपोजिशन पार्टी कैंडिडेट्स को या तो धमकाया गया या तो गायब ही कर लिया गया। ऑपोजिशन मुक्त इलेक्शन क्या होता है mamata banerjee ने हमें पहले ही दिखा दिया है, और ऐसा कोई भी डेमोक्रेटिक सिस्टम में ऐसा नहीं होना चाहिए। इस बार के panchayat election में TMC 10% सीट्स अनकंटेस्टेड जीती है। हालाँकि यह अनकंटेस्टेड 1% भी नहीं होना चाहिए, लेकिन BJP का यह कहना है कि 34 से 10% जो अनकंटेस्टेड विन गया है, यह दिखाता है कि mamata banerjee का होल्ड और लोकप्रियता दोनों ही कम हो रही है। 2017-2018 तक Bengal इस पड़ाव पे आ गया था कि हिंसा अब सीपीएम वर्सेस TMC नहीं हो रहा था, बल्कि अब TMC वर्सेस BJP होने लगा। अब शुरू होता है नया वेव।
2019 के लोकसभा इलेक्शंस में हिंसा फिर भड़की। BJP ने सड़कों पे और इलेक्शंस में TMC को खूब जोर का मुकाबला दिया। 42 लोकसभा सीट में BJP ने 18 जीते, TMC ने 22। और जाहिर सी बात है कि TMC को BJP से खतरा महसूस होने लगा और violence का फिर से सहारा लिया गया। 2021 में असेंबली इलेक्शंस में इस बार mamata banerjee ने फिर Bengal में अपना परचम लहराया और जीत के बाद वही मौत का खेल शुरू हो गया। BJP का कहना है कि इस इलेक्शन के बाद 14 पार्टी वर्कर्स उनके मारे गए। TMC का कहना है कि नहीं नहीं, हमारे 3 लोग मारे गए। BJP ने TMC को कोलकाता हाईकोर्ट तक घसीटा इस पोस्ट पोल violence को लेकर। लेकिन BJP भी अब TMC का खेल समझ चुकी है, इसीलिए शायद 2023 panchayat elections में TMC के इतने लोग मरे। लगता है कि BJP को ब्लडी Bengal का फॉर्मूला अब समझ में आ गया है। लेकिन क्या ये लेटेस्ट राउंड ऑफ violence सिर्फ पॉलिटिक्स की वजह से हो रही है या ये आइडियोलॉजिकल शिफ्ट भी हो रहा है? ये कोई धर्म युद्ध तो नहीं बन रहा है Bengal में? ये देखना भी इंटरेस्टिंग है। और इसे समझने के लिए BJP rise to power in Bengal भी देखना होगा, काफी दिलचस्प है ये अपने आप में, क्योंकि 2011 में CPM के Bengal में बुरे दिन शुरू हो गए। लेफ्ट का ना तो दिल्ली में कोई होल्ड बचा, ना तो कोई कोलकाता में। उसके अगेंस्ट TMC ने कहर बरसाना और भी शुरू कर दिया, एवरी डे एवरी मंथ। और 2018 के panchayat election में तो चरम सीमा तक यह बर्बरता पहुंच गई। TMC के भारी जीत के बाद CPM को भारी मार पड़ी फिर से। तब जाकर CPM का काडर को एक बात तो समझ में आ गई, जो भी काडर बाकी थे, कि भैया उनको बचाने वाला अब कोई नहीं है, तो उन्होंने पार्टी बदल दी। माओ को मारो गोली, मोदी को पकड़ लो। आयरनी इस बात में यह है कि BJP को Bengal में फास्ट ग्रोथ देने में खुद mamata banerjee का काफी हाथ है, क्योंकि CPM के फुट सोल्जर्स को लेकर उन्हें सपोर्ट, उन्हें प्रोटेक्शन देकर BJP अपना फुटहोल्ड काफी जल्दी बढ़ा चुकी है Bengal में। अब बाकी रही, अम, लीडरशिप की बात, तो TMC के लीडर्स पर केस करके लीडर्स खुद ही BJP ज्वाइन करने लगे। अरे ईडी है तो मुमकिन है मेरे दोस्त। BJP का Bengal में आगमन के बाद TMC के मुस्लिम अपीजमेंट को लेकर उसे एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया है। सरकार के हर एक्शन को धर्म के लेंस से देखा जा रहा है और रामनवमी और मुहर्रम के समय ये जो क्लैशेस हैं, ये जो violence की घटनाएं हैं, ये दिन ब दिन अब बढ़ रही हैं। याद रखिए, Bengal में एक बहुत ब्लडी कम्युनल पास्ट रह चुका है और इस एक जो डिवाइड है उसे फिर से खुरेदा जा रहा है। तो जो फाइट पहले आइडियोलॉजी पे लड़ी गई Bengal में, फिर आर्थिक तंगी के चलते वो fight have and have nots के बीच में हो गई। अब वो लड़ाई धीरे-धीरे हिंदू मुसलमान की शक्ल ले रहा है और शायद TMC के पास इसका कोई जवाब नहीं होगा, क्योंकि BJP के पास फॉर्मर CPM workers हैं जो सारे हथकंडे जानते हैं। साथ ही साथ अब BJP लॉ एंड ऑर्डर के नाम पर सेंट्रल फोर्सेस ला रही है Bengal में, तो वो जो पुलिस का खेला होबे वो ज्यादा नहीं हो पा रहा है। और violence और नो violence Bengal BJP के लिए अहम है। 2024 अगले लोकसभा में 42 में से 35 सीट्स का टारगेट है अमित शाह का।
तो समझ लो अगले कुछ महीनों में बंगाल में क्या होने वाला है। तो ये तो रही पॉलिटिकल violence की हिस्ट्री और ज्योग्राफी, और ये भी समझ गए हम कि TMC हो या BJP, ये लेफ्ट और कांग्रेस के हथकंडों को बस आगे ही बढ़ा रही है। लेकिन चलो इन लोगों को, इस नेता टाइप लोगों को तो पावर मिलता है, पैसा मिलता है, पोजीशन मिलता है, लोग क्यों मर रहे हैं? क्या उनको ये खेल नहीं दिख रहा है? फैक्ट तो यही है कि ना माओ ना मोदी ना हिंदू ना मुसलमान, सबसे बड़ा फैक्टर है बंगाल में पापी पेट। बंगाल में पिछले कई दशकों में कोई इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं हुआ है। रूरल बंगाल में बहुत ज्यादा तंगी है, लोग सरकारी स्कीम्स और पंचायत पर काफी निर्भर रहते हैं अपनी जरूरतों के लिए। पार्टीज इसी लाचारी का फायदा उठाती हैं। हमारे साथ हो, हमारे हो तो दो दाना मिलेगा, नहीं हो तो भूखे सो जाओ। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act और दूसरे रूरल डेवलपमेंट जो स्कीम्स हैं सिर्फ रोजगार का अवसर नहीं देती हैं, उनके साथ जो करोड़ों के फंड्स आते हैं <laughs> उससे खूब सारा करप्शन होता है। तो panchayat election जीतने के बहुत सारे फायदे होते हैं। बंगाल की आर्थिक अवस्था दशकों से खसती रही है, इस पे तो कोई डिबेट नहीं है। लेकिन एक पंचायत के पास 40 से 50 करोड़ की फंडिंग आती है और सबको इसका कट चाहिए, इसीलिए पॉलिटिकल पावर जरूरी है। दूसरा, स्मगलिंग बड़ा बिजनेस है बंगाल के कई इलाकों में। बॉर्डर एरियाज में कैटल स्मगलिंग को ले लीजिए, दूसरे जगहों में इलीगल सैंड माइनिंग ले लीजिए, कोल माइनिंग ले लीजिए। अगेन ये सारा इलीगल काम political power, local political power के बिना नहीं हो सकता है। जिसके पास पावर है फिर उसके पास बेशुमार पैसा भी आ जाता है। जब तक, अ, पार्टी जीत रही है तब तक किसी को पंचायत में क्या हो रहा है, वहाँ क्या दंगल चल रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा है बंगाल में। और सोशल मीडिया पर पहले तो ये सारी खबरें रिपोर्ट भी नहीं होती थी, इसीलिए लेफ्ट भद्रलोक लीडर्स कोलकाता में बैठकर मार्क्स और जस्टिस की बातें करते थे, लेकिन पंचायत लेवल पर तो गैंग्स ऑफ वसेपुर चल रहा है वहाँ। mamata banerjee ने भी यही फॉर्मूला अपनाया, भैया see no evil hear no evil, मुझे नहीं पता है क्या हो रहा है। मोदी को डिक्टेटर तो बोल दिया, लेकिन वही काम आपकी पार्टी पंचायत लेवल पर कर रही है वो आपको दिखा नहीं। और ये सब violence करने के लिए लोग भी आसानी से मान जाते हैं। क्यों? अरे इंडस्ट्री नहीं है, नौकरी नहीं है, आ? उनको भी तो कुछ तो चाहिए। तो भाड़े के गुंडे बहुत सस्ते में आपको बंगाल में मिल जाएगा, थोड़ा पैसा थोड़ा दारू, कर लो दुनिया अपनी मुट्ठी में। ऐसा नहीं है कि मेड इन बंगाल नहीं हो रहा है। बाय the way, China से फॉक्सकॉन गुजरात में आए या ना आए, लेकिन बिहार के मुंगेर से गन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री अब बंगाल के मालदा में शिफ्ट हो चुकी है। बंगाल इसलिए भी क्योंकि यहाँ से पूरे नॉर्थ ईस्ट और पूरे बांग्लादेश में गन सप्लाई हो सकता है। गन्स ही नहीं, बंगाल शायद इकलौता ऐसा प्रदेश होगा पूरे देश में जहाँ बॉम्ब मेकिंग फैक्ट्रीज अक्सर पाई जाती हैं, और इसमें BJP के, TMC के लोग दोनों शामिल होते हैं, और कभी-कभी बॉम्ब बनाते बनाते ही बॉम्ब फूट जाता है।
Bengal में इस panchayat election में पिछले panchayat election के कंपैरिजन में शायद violence थोड़ा सा कम हुआ है। अभी पोस्ट पोल violence बाकी है तो हम कमेंट नहीं कर सकते हैं। उधर TMC के अनकंटेस्टेड विंस भी कम हुए हैं, लेकिन TMC के लोग ज्यादा मरे हैं। तो क्या इसका मतलब है कि BJP अब ईंट का जवाब पत्थर से दे रही है? हो सकता है वही Congress to the left, left to the TMC, TMC to the BJP, पूरा violence का चक्कर रिपीट हो रहा है। और जब तक ये पॉलिटिक्स ऑफ रिवेंज हम नहीं खत्म करेंगे, ये मौत का खेल चलता रहेगा Bengal में। यूपी, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र, यहां भी पॉलिटिकल violence होता है। Caste based political violence, socio cultural है, कम्युनल सेंटिमेंट्स की वजह से violence होता है इन स्टेट्स में। Bengal में socio cultural, ideological, economic factors के ऊपर एक फैक्टर बैठता है, पॉलिटिकल डोमिनेशन, और उस पॉलिटिकल डोमिनेशन से मिलने वाला पावर और पैसा। और इस violence को खत्म करने की जिम्मेदारी तो फिलहाल mamata banerjee के कंधों पर ही है। यूपी, बिहार में बूथ कैप्चरिंग, पॉलिटिकल violence होता था, लेकिन वो स्टेट्स अब आगे बढ़ चुकी हैं। Bengal अभी भी पुराने जमाने में जी रहा है, और जब तक स्टेट की इकोनॉमी आगे नहीं बढ़ेगी तब तक ये चवन्नी छाप काम ही करते रहेंगे Bengal में। कट मनी ले लेंगे, कमीशन मनी ले लेंगे, प्रोटेक्शन मनी ले लेंगे। ये दादा टाइप बिजनेस अब बंद करना पड़ेगा Bengal को। पिछले सरकारों ने गलत किया है, इसमें कोई डिबेट नहीं है। बहुत हद तक BJP भी शायद अब गलत रास्ते पर चल चुकी है, लेकिन प्रदेश की मुखिया अभी तो mamata banerjee है, और पिछले 10 सालों में अगर वो चाहती तो एक पॉलिटिकल रिफॉर्म ला सकती थी, लेकिन सत्ता में आने के बाद कोई सेल्फ रिफॉर्म नहीं करना चाहता है। सबको बस चाहिए सिर्फ पावर। जल्द ही mamata banerjee देखेंगे कि उनके दरवाजे पर भी एक नई शक्ति दस्तक दे रही है, जैसे ठीक जैसे उन्होंने लेफ्ट फ्रंट के पार्टी ऑफिस पर दस्तक दी थी 2011 में। क्या फिर से पावर बदलने के बाद Bengal में ये साइकिल ऑफ violence रुकेगा? आशा तो यही है, लेकिन उम्मीद कम है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
deshbhakt पर आपको डीप डाइव एपिसोड्स अच्छे लग रहे हैं, ये सुनकर ये देखकर भी बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ये डीप डाइव एपिसोड्स बनाना इतना आसान नहीं होता है। इसमें रिसर्च इन्वॉल्व होता है, काफी हद तक बहुत सारा एडिटिंग का काम इन्वॉल्व होता है। अब एडिटर तो छोड़ने की धमकी देता रहता है मुझे, लेकिन ये एपिसोड्स इसलिए पॉसिबल होते हैं क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट होता है। नहीं तो लोग पूछते रहते हैं कि भाई फंडिंग कहां से आती है। तो अगर फंडिंग कहीं से आ रही होती अभी तक रुक चुकी होती, क्योंकि हमने तो सबका बैंड बजा दिया, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो BJP हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो। इस एपिसोड में आपको TMC का भी दिख रहा है। तो सवाल यह है कि फंडिंग आती कहां से? फंडिंग आती है आपसे काफी हद तक ऑन patreon.com/thedeshbhakt या फिर नीचे दिए गए ज्वाइन बटन से, और खास करके हमारे अल्टीमेट देशभक्त जिनके वजह से आ, ये सारा काम भी हो पाता है। तो अगर आप सपोर्ट कर सकते हैं, छोटा या बड़ा, लेकिन बहुत जरूरी है हमारे लिए ऐसा काम करने के लिए और एपिसोड्स लाने के लिए कि आपका सपोर्ट हमेशा हमारे साथ हो। Thanks so much, और खास करके हमारे मेंबर्स जिन्होंने ये एपिसोड को डिमांड किया, ऐसे एपिसोड्स और भी आते रहेंगे।